हाई एवरीवन, वेलकम बैक टो मैं चैनल, आज गैस मैं रिव्यू करने जा रहा हूँ, बिल्ट स्किल के पेंट स्पेर का, जी हाँ दोस्तों मैंने अपने घर को पेंट कराने के लिए एक पेंट स्पेर मंगवाया था, क्योंकि गैस जो मेरे घर को इस्प्रे से पेंट किया कि खुली हुई है, बिकास इसको मैंने अपने घर को पेंट कराने के लिए यूज किया था, आप लोग देख सकते हैं, कि यह जो मशीन है, इस टाइप की आती है, और दोस्तों इसके अंदर पेंट हमारा भरा जाता है, बाइदा वे, इसको अभी मैं असेंबल करके आपको कि यह ऐसी दोस्तों तयार होती है, बाइदा वे, आपको इसके अंदर जो है, बुकलेट मिल जाती है, कि कैसे इसको यूज करना है, खास बात इस बुकलेट की यह है, कि दोस्तों इसमें जो है, सारी इंफर्मेशन बोथ हिंदी एंड इंग्लिश लेंगवेज में लिखी ह हुई है, यानि कि दोस्तों आप इसको आसानी से पढ़ कर दोस्तों यूज कर सकते हैं, इस पेंट स्प्रेयर मशीन को, और दोस्तों आप चाहें तो अपने आप भी पेंट कर सकते हैं, इस पेंट स्प्रेयर मशीन के थ्रू, अगर दोस्तों आपको खुद पेंट करना है गर को तब भी दोस्टो आप कर सकते हैं और दोस्तो पेंट स्प्रेयर मशीन गास इह प्रक्षाई दियों मेंद्लिट की है ज कभी भी यूज़ कर सकते हैं और इसको दोस्तो आपको चलाने के Umie यह पावर प्लग में दोस्तो इसके केबिल को लगा देना होता है, धिन दोस्तों, आप इसको अराम से यूज़ कर सकते हैं और says, इस paint sprayer मशीन के अंदर, guys, हमको कुछ accessories मिल जाती है, छी है दोस्तों यह जो nozzle है, यह nozzle दोस्तों अलग-अलग paint spray type कर दे के लिए है। यह nozzle को अगर आप दोस्तों इस paint spray machine में लगाएंगे तो अलग तय का spray निकलेगा अपने बिए पेंट spray म्यों लगाएंगे तो अलग दोस्तों जो है paint spray निकलेगा तो ये आप लोग देख लिजिए इस टाइप का दोस्तों रहता है और दोस्तों इसको fit करना काफी easy रहता है बस दोस्तों आपको जो है इसमें गैज इसको लगाना होता है इस टाइप से और घैज ये हमारी fit हो जाती है machine और गाइस इसको चलाने के लिए आप इसमें गाइस पेंट दोस्तो्न नीचे से भर सकते हैं, और इसमें गाइस देख सकते हैं। कुछ हिस टाइप की दोस्तों लगने के बाद ये हो जाती है हमारी मशीन और इसके ऊपर चाहें तो आप ये नॉजिल भी फिट कर सकते हैं काफी दोस्तों इससे और गृपिंग मिल जाती है और पेंट का प्रेशर जो होता है वो काफी दोस्तों अच्छे से निकलता है जब आप इस क्याप को लगा लेते हैं काफी दोस्तों इसको यूज करना सिंपल एंड असान है अगर आपको इस पेंट इसक्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा आप इस पेंट इस्पेर मशीन को वहां से पर्चेस कर सकते हैं ये दोस्तों काफी अच्छी क्वालिटी की है और उसके साथ में दोस्तो, बिर्ट स्किल की दोस्तो, ब्रेंडिंग भी आती है, और काफी दोस्तो, यह लाइटवेट है, अप्रॉक्स यह 1kg की दोस्तो, होगी कोई हैवेई नहीं है, कि आप दोस्तो, इसको उठाणा पाயे, और इसको दोस्तों आप कहीं भी paint करने के लिए use कर सकते हैं जैसे wall पे use कर सकते हैं, door पे use कर सकते हैं, roof पे use कर सकते हैं कहीं भी कभी भी guys आप use कर सकते हैं और दोस्तों paint कराने के लिए जो हम लोग बहंगी-महंगी guys जो painter को fees देते हैं वो दोस्तों आप बचा सकते हैं इस paint spare machine के द्वारा आप भी ले आईए अपने घर पे इस paint spare machine को और अपने घर को बनाईए सुन्दर और beautiful इस paint spare machine के थूँ यह है build skill की हमारी paint spare machine यह आती है adjustable and convenient container के साथ में और दोस्तों इस container में आपको paint डालना होता है और इस container में आपको measurement के लिए guys दोस्तों quantity भी दी गई है जैसे 200 ml, 300 ml, 400 ml, 500 ml, 700 ml और दोस्तों maximum इसमें 700 ml तक paint आ सकती है दिखने में guys आपको छोटा जरूर लग रहा होगा लेकिन guys 750 ml जो है इसमें guys paint आराम से आ जाएगी और इसमें paint भरने के बाद में आपको अच्छे से guys इस type से tight करके guys लगा लेना है और दोस्तों इसमें guys cord होती है इस cord को आपको power socket में guys लगा देना है और दोस्तों power plug on कर दीजेगा और दोस्तों इसमें guys फिर आपको कुछ भी नहीं करना है सब दोस्तों machine करेगी बस आपको इसका दोस्तों जो button है वो guys आपको दबाना है बिल्कुल guys जैसे हम लोग बंदूक से गोली चलाते हैं उसी type से guys यह हमारी paint इस पे machine भी काम करेगी और दोस्तों दिखने में यह मुझे guys जो है पिल्कुल गन ही लगती है और इसको guys मैं एक खिलोने की तरह आराम से यूज करता हूँ और दोस्तों ऐसा नहीं कि आप paint जो है आज ही करना सूरू कर दीजिए जब भी guys आपको time मिले छुट्टी वाले देन या दोस्तों festival में या आपके घर पे बहुत गंदगी हो गई हो साफ करने के लिए guys कभी भी आप कहीं भी इसको use कर सकते हैं काफी convenient tool है guys हमारे घर पे जरूर होना चाहिए और दोस्तों मैंने इसको इसलिए purchase किया क्योंकि guys जब मेरे घर पे पेंटिंग हो रही थी तो जो पेंटा रहते थे हमारे घर पे पेंट करने के लिए वो guys जो है यही machine same as it is guys जो है वो हमारे घर पेंट करने के लिए लाते थे और दोस्तों मुझे पढ़डे उस machine का जो है 250 rupees guys जो है रेंट देना पड़ता था और दोस्तों यह machine की price सुनकर आप guys चौक हो जाएंगे जब मैंने guys इसको Amazon पे देखा और guys पेंटिंग भी हमारे घर पे चली रही दी तो guys मैंने जो है इसको सर्च किया Amazon पे finally यह मुझे मिल गई और दोस्तों इसको फिर मैंने order किया and order करते ही guys जो है मुझे 3-4 दिन में यह deliver हो गई मैं इसको दोस्तों मैंने जब यह deliver हुई उसी दिन guys इसको मैंने जो है printer को दे दिया और printer से कहा कि अब भाई तुम जो है अपनी machine पुरानी वाली मेरे घर मत लाना मैं इतना रेंट दे के परेशान हो गया था इतने में तो guys मेरे दो यह build skill की paint spare machine आ जाती लेकिन खायर कोई नहीं अब guys मेरा जो है money waste नहीं होगा क्योंकि guys अब मेरे पास में है यह build skill की paint spare machine और इस build skill की paint spare machine से guys हमने कराया है अपने घर को paint and घर हमारा हो गया है beautiful यह guys आप लोग कुछ सैंपल देख सकते काफी दोस्तों अच्छे से guys इस machine ने paint किया है है हमारे घर को सो guys अगर आपको यह purchase करनी है तो link आपको निचे description box में मिल जाएगा आप महा से यह purchase कर लीजे इसको यूस करना भी guys काफी simple and आसान है और दोस्तों इसके साथ में हमको काई टाइप के nozzle मिलते हैं तो अलग-अलग दोस्तों design का दोस्तों आप paint spray करके दोस्तों यूस कर सकते हैं इस machine के दोरा so मुझे दोस्तों personally काफी पसंद आई by the way इसको guys मैंने जो है 2369 रुपए का दोस्तों purchase किया था 2369 रुपए की guys यह मेरी paint spray machine है यह guys जो work करती है इसका input source जो है 220-240 volt के बीच में है और इसकी frequency जो है वो 50 hertz की है and maximum यह 600 watt का support करेगी guys and quality आप लोग guys देख सकते हैं काफी दोस्तों सही है and अच्छे से guys जो है इसको बनाया गया है and ऐसा नहीं कि यह आप use ना कर पाए आप use करते हुए आपको current अगेरा में लग जाए ऐसा कुछ नहीं होगा guys काफी support के लिए यहां पर rubber दिया गया है and दोस्तों safety को बनाया रखने के लिए guys इसका जो outer material है वो plastic का दिया गया है so guys यह काफी दोस्तों अच्छी machine है और दोस्तों long time के लिए आपके घर पे काम आएगी and दोस्तों safe भी है कोई भी guys इसको अपने घर पे use कर सकता है so guys काफी convenient है मैं आपको इसको power source में लगा के भी दिखा देता हूँ कि यह कैसे काम करती है यह दोस्तों आप लोग देख सकते हैं कि मैंने जो है build skill की paint spray machine को जो है power socket से connect कर दिया है अब guys मैं जो है आपको इसको चला के दिखाऊंगा और guys इसके साथ में हमको मिल जाता है एक extra pipe अगर guys यह pipe जो है आपका खराब हो जाता है या खो जाता है तो guys आप यह second pipe भी use कर सकते हैं काफी मुझे सही लगा by the way इसकी accessories जो है build skill.com पे भी आप order करके मंगवा सकते हैं और दोस्तों यह जो है build skill की machine काफी मुझे design wise भी समझ में आई और इसका look भी मुझे काफी सही लगा यह guys आप लोग देख सकते हैं So I hope कि यह आज का video आपको हमारा बहुत पसंद आया होगा अगर guys आप इस paint spare machine को purchase करना चाहते हैं लिंक नीचे description box में available है आप इस paint spare machine को वहाँ से purchase कर सकते हैं So guys मुझे उमीद है कि हमारा यह video आपको पसंद आया होगा अगर यह video आपको पसंद आया है तो हमारे चैनल को like, share, comment और subscribe जरूर करें And latest updates के साथ बने रहने के लिए मुझे Instagram पे follow कर लिजेगा And दोस्तों घंटी को जरूर दबा दीजेगा जिससे future में आने वाले वीडियो के notifications आपको जल से जल मिलते रहे So guys इस वीडियो से related आपको कोई doubts या suggestions हो तुम नीचे comment करना बिल्कुल मत बूलिएगा So guys मिलेंगे आपसे जल्दी एक नई वीडियो के साथ में तब तक के लिए हमारे चैनल के subscribe कर लिजे और हमें Instagram पे भी follow कर लिजे Bye Bye Guys